क्या निर्भ्या के दोसियों की फासी की उल्टी गिंती शुरू हो गई है। पूची गई अंती मिच्छा तो क्या निर्भ्या के दोसियों की फासी के दिन करीब है। निर्भ्या के दोसियों के फासी में हो रही देरी को लेकर लगतार सवाल उठ रहे हैं। निर्विया के दोसियों के हर बार कोट पहुँचने और फासी की तारिक बदले जाने को लेकर बहस शिड़ी हुई है। केंद्र सरकार ने कहा कि अगर राश्पती के और से किसी दोसी की रहाचिका खारी हो जाती है तो उसे साथ दिन के अंदर फासी दे दी जाए। इन सब के बीच दिल्ली के तिहार जेल में निर्विया के दोसियों के फासी को लेकर सुख बुगाट शुरू हो गई है। में जमा कोई रकम है तो उसे किसी के नाम रांसफर करना चाहते हैं या किसी को नौमिनी बनाना यानि किसी को पूरा कराया जाता है कबर रकिन चारों को फासी देने की नई डेट एक फरवरी को देखते हुए अब जल्लाद 30 जनुरी को बुलाया जा रहा है ताकि इससे पहले वह इन्हें फासी देने के ट्राइल भी कर सके हाली में पवन और विनाय के परिवार ने दोनों से जेल में मुलकात की थी बताया जारा कि चारों में से एक ने अपनी जिन्द की खत्म होने के डर से खाना छोड़ दिया है जबकि दूसरा भी कम खाना खा रहा है मीडिया रिपोर्ट्स में जेल सुत्री के हवाले से कहा जारा कि चारों में से एक विनाय ने दो दिनों तक खाना नही तारिक एक फरवरी सुब़ छे वजे मुकर्रर की गई है इस तारिक के मुताविक जेल प्रसाशन ने अपनी सारी तैयारी सुरू कर दी है ऐसे में देखने वली बात होगी कि चारों को एक फरवरी को फास ही होती है या फिर कोई और तारिक सामने आती है इंडियानीज वेरल की रिपोर्ट